हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं पॉलिटिकल साइंस के महत्वपूर्ण चैप्टर, राजनीतिक विज्ञान के ये चैप्टर जो है हर क्लास के, हर बोर्ड के बच्चों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, जिनके सिलेबस में ये टॉपिक है। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। संघीय कार्यपालिका, जिसमें हम राष्ट्रपति के जो है नियुक्ति के विषय में जो चर्चा करेंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। कहते हैं अगर राष्ट्रपति को देखा जाए तो पहले पढ़ चुके हैं कि भारत एक जो है प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य है। भारत के राष्ट्रपति जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष है, इसका निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से होता है। यानी देखा जाए तो राष्ट्रपति की जो सिलेक्शन होती है वो जनता के द्वारा नहीं होता है। जनता के जो सदस्य भेजे गए होते हैं पार्लियामेंट, लोकसभा, राज्यसभा में, उनके द्वारा ये चुना जाता है। यानी देखा जाए तो इंडिया में जो है राष्ट्रपति चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है, लेकिन हम अमेरिका की बात करें तो वहाँ प्रत्यक्ष रूप से होता है। यानी ये दोनों में बहुत ही अंतर होता है। अगर बात करें हम राष्ट्रपति की योग्यता के ऊपर तो कहते हैं सबसे पहली बात तो वो एक ही होता है कि वो भारत का नागरिक होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। वो जो है पैंतीस वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो और वो लोकसभा तथा राज्यसभा सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। वो किसी भी लाभदायी पद पर आसीन न हो, अर्थात जो है प्रत्याशायी सरकारी कर्मचारी हो, होना चाहिए। इस संदर्भ में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल तथा केंद्र तथा राज्य में मंत्री के पद को लाभ का पद नहीं माना जाता है। राष्ट्रपति के पद पर जो है आसीन व्यक्ति संसद का सदस्य या राज्य में विधायक नहीं हो सकता। यदि कोई संसद या विधायक राष्ट्रपति के पद के लिए निर्वाचित हो जाता है तो उसका संसद अथवा विधानमंडल के स्थान उस दिन से रिक्त माना जाता है जिस दिन से वह राष्ट्रपति पद जो है ग्रहण करता है। अब देखते हैं कि हमारा जो राष्ट्रपति के जो निर्वाचन की प्रक्रिया है वो किस विधि से पूरा होता है और किसके जो है किस प्रकार गणना किया जा सकता है। देखिए, राष्ट्रपति का निर्वाचन एक जो है निर्वाचक मंडल द्वारा हो, होता है, जिसमें संसद के दोनों सदन अथवा लोकसभा एवं राज्यसभा तथा राज्य के विधानसभाओं के सभी निर्वाचित सदस्य होते हैं। संसद के मनोनीत सदस्य तथा राज्य विधान परिषद के मनोनीत सदस्य इस निर्वाचन मंडल के सदस्य नहीं होते हैं। निर्वाचन अनुपातिक जो है प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमण प्रणाली द्वारा किया जाता है। मतदान गुप्त मंत्र द्वारा होता है, यानी मतदान जो होती है गुप्त होती है। कहते हैं संविधान निर्माता चाहते थे कि संसद के निर्वाचित सदस्यों के मत तथा सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को मत एक सामान्य हो, इसलिए मतों के समानताओं के सुनिश्चित करने के लिए उन्होंने एक तरीका निकाला जिस, जिसके द्वारा प्रत्येक निर्वाचित संसद आ विधायक को वोट का मूल्य निर्धारित किया जा सकता है। किसी राज्य की विधानसभा के प्रत्येक विधायक के मत का मूल्य कुछ इस सूत्र द्वारा जो है निकाला जा सकता है। यानी वोट का जो वैल्यू है निकालने के लिए ये होता है कि राज्य की कुल संख्या उस क्षेत्र में कितनी है और राज्य विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी है और उसको डिवाइड करना होता है एक हज़ार से। यानी सरल शब्दों में हम इस प्रकार भी कह सकते हैं कि राज्य कुल संख्या को राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों की संख्या से भाग करके जो है भागफल को फिर एक हज़ार से भाग दिया जाए। यदि इस बात को अगर हम उदाहरण के रूप में समझें तो ये आपके लिए बहुत आसान रहेगा। मान लीजिए पंजाब की जनसंख्या जो है एक करोड़ पैंतीस लाख इक्यावन हज़ार छः सौ साठ है तथा विधानसभा के सदस्यों की संख्या जो है एक सौ चार है, तो प्रत्येक विधायक के मत का मूल्य क्या होगा? और मत के मूल्य निकालने के लिए आपको जो होगा, देखिए यहाँ पर एक करोड़ पैंतीस लाख इक्यावन हज़ार लिया गया है और एक सौ चार नीचे है और डिवाइडेड बाय एक हज़ार किया गया है। जब इसको सोल्यूशन करोगे तो आपको आएगा एक सौ तीस आएगा, पॉइंट ट्वेंटी नाइन आएगा। तो इसका कारण क्या है? इसका मतलब यही हुआ कि 130 जो है उस विधायक के जो है वो वोटिंग का वैल्यू माना जाएगा। अपूर्ण्य संख्या बनाने का तरीका जो है उनतीस पॉइंट में है, जो पचास परसेंट से कम होता है तो उसको नहीं जोड़ा जाता है। यानी देखा जाए तो अगर पचास से ऊपर होता है तो उसको एक नंबर जोड़ दिया जाता है, अगर पचास से कम होता है तो उसमें वो नंबर नहीं जुड़ता है। यानी अगर मान लीजिए कि यहाँ पर 130 है और यहाँ 29 है तो ये एक जो है 130 ही रहेगा। अगर मान लीजिए अगर यहाँ पर उनतीस के जगह पर अगर यहाँ पर साठ या उनसठ या पचपन होता तो इसमें एक जुड़ जाता, यानी ये हो जाता एक सौ इकतीस हो जाता। तो इस तरह से जो है गणना किया जाता है। तो ये गणना करना बहुत आसान होता है और इसी से जो है उसके वोटिंग का वैल्यू जो होता है पता लगता है। संसद के प्रत्येक सदस्य के जो है मत का मूल्य निकालने के लिए सभी राज्यों तथा केंद्र शासित क्षेत्र दिल्ली एवं पांडिचेरी की विधानसभाओं के सभी सदस्यों के मत जोड़कर लोकसभा तथा राज्यसभा के सभी निर्वाचित सदस्यों की संख्या से विभाजित किया जाता है। यानी एक संसद का मत जो होती है सभी विधानसभाओं के निर्वाचित विधायकों की कुल मत और संसद के दोनों सदनों के कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या। यानी हम उदाहरण के लिए तो देख ऐसे हो सकता है कि सभी राज्यों की विधान सभाओं के मतों को जोड़ दिया जाए। मान लीजिए यह संख्या जो है पाँच लाख चौवालीस हज़ार नौ सौ इकसठ है और संसद के कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या जो है सात सौ छिहत्तर है। तो इसको जो है प्रत्येक संसद के मत किसके रूप में दिया जाएगा? देखिए इसको डिवाइड करके निकाला गया तो 702 है, लेकिन अगर देखिएगा तो पॉइंट जो है 50 से नीचे नीचे है, तो इसका मतलब है कि ये 702 ही रहेगा, 703 नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसकी 50 से नीचे नीचे होता है तो उसको एक नहीं जोड़ा जाता। अगर पचास से ऊपर होता है पॉइंट के आगे तो एक जो है जुड़ जाता है।
कहते हैं एकल संक्रमण संदर्भ जो है मत प्रणाली, कहते हैं राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमित मत प्रणाली से होता है। इस प्रणाली में सभी जो है प्रत्याशियों के नाम जो है मत पत्र पर लिखे जाते हैं और मतदाता उनके आगे संख्या लिखते हैं। प्रत्येक मतदाता मत पत्र पर जो है वरीयता क्रम में उतनी पसंदें लिखता है जितने प्रत्याशी होते हैं। उसी प्रकार वह अन्य प्रत्याशी के नाम के आगे भी अपने संसद पसंद के आधार पर संख्या दो, तीन या चार आदि लिख देता है। यदि पहली पसंद न लिखी जाए अथवा एक से अधिक प्रत्याशी के नाम के आगे पहली पसंद लिखी जाए तो मत अवैध घोषित कर दिया जाता है। यानी आपको एक को ही चुनना होगा जो आपके लिए मनपसंद होगा। अगर हम मतगणना परिणाम की घोषणा की बात करें तो वो भी एक अलग तरीके से होता है। कहते हैं राज्य विधानसभाओं के सदस्य अपना मतदान राज्य की राजधानियों में करते हैं, जबकि संसद सदस्य अपना मत दिल, दिल्ली या राज्य की राजधानियों में भी कर सकते हैं। मतगणना नई दिल्ली में होती है। पहली पसंद के आधार पर सभी प्रत्याशी के मत जो है अलग अलग करके गिन लिए जाते हैं। निर्वाचित घोषित होने के लिए कुल डाले गए वो जो है वैध मतों के पचास प्रतिशत से अधिक मत प्राप्त करना आवश्यक होता है। इसे कोटा अथवा न्यूनतम आवश्यक अंक कहते हैं। कोटा निकालने के लिए कुल डाले गए अवैध वोट मतों की निर्वाचित होने वाले प्रत्याशी की संख्या में एक जोड़कर भाग किया जाता है। क्योंकि केवल राष्ट्रपति को ही निर्वाचित होना है, इसलिए एक प्लस एक अर्थात दो से भाग भी दिया जाता है। न्यूनतम अंकों को जो पचास से अधिक बनाने के लिए जो है भागफल एक जोड़ दिया जाता है, इसलिए इसलिए कोटा का जो होगा यहाँ फॉर्मूला कुल डाले गए वैध मत एक प्लस एक प्लस एक, यानी पहली गणना में केवल पहली पसंद ही गिना जाता है। यदि कोई भी प्रत्याशी कोटा प्राप्त कर लेता है तो उसे विजय घोषित कर दिया जाता है। यदि कोई भी प्रत्याशी आवश्यक न्यूनतम अंक अथवा कोटा प्राप्त नहीं कर सकता है तो सबसे कम पहली पसंद प्राप्त करने वाले प्रत्याशी को दूसरे पसंद के आधार पर उसके मतों का हस्ताक्षर बाकी प्रत्याशी में कर दिया जाता है। इस प्रकार सबसे कम मत प्राप्त करने वाले प्रत्याशी का नाम हटा दिया जाता है। यानी इसमें एक इंपॉर्टेंट बात होता है कि जो व्यक्ति को कम से कम वोट मिला, अगर मान लीजिए किसी का जो है राष्ट्रपति तय नहीं हुआ है, तो इसमें कहते हैं इसके एक आंकड़ा होता है दस हज़ार एक, जो दस हज़ार एक आंकड़ा पार कर लेता है उसी को ही राष्ट्रपति घोषित किया जाता है। और मान लीजिए कोई इतना आंकड़ा पार नहीं कर चुका हो तो इसमें जो है सबसे कम जिसको वोट मिला हो उसको जो है हटा दिया जाता है, यानी नाम से हटा दिया जाता है। दूसरी गणना के आधार पर किसी भी प्रत्याशी को वंचित मत मिल जाए तो उसे राष्ट्रपति पद के लिए विजय घोषित कर दिया जाता है। यदि अब भी किसी प्रत्याशी को कोटा नहीं प्राप्त होता है तो सबसे कम मत प्राप्त करने वाले प्रत्याशी को मत उसकी तीसरी पसंद के आधार पर पर बाकी जो है प्रत्याशी में हस्ताक्षर कर दिए जाते हैं। यह प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक कि कोई भी प्रत्याशी वांछित मत प्राप्त करके विजय घोषित नहीं होता है। आइए हम इसके बारे में उदाहरण की सहायता समझने के प्रयास करें। मान लीजिए कुल जो है वैध मतों की संख्या बीस हज़ार है और अब जो है इसको ए बी सी डी यानी अ, ब, स और द चार प्रत्याशी में यहाँ पर वांछित अंक कोटा होगा। तो आपको पता ही है कि बीस हज़ार एक प्लस एक प्लस वन यानी इसकी संख्या जो होगी दस हज़ार एक होगी। मान लीजिए पहली गणना में चारों प्रत्याशियों को पहली पसंद के आधार पर मिले मत कुछ इस प्रकार है। एक को आपको मिला है नौ हज़ार, एक को मिला है दो हज़ार, एक को मिला है चार हज़ार और, और एक को मिला है पाँच हज़ार। इस स्थिति में किसी प्रत्याशी को वंचित अंक अर्थात दस हज़ार एक मत नहीं मिले हैं। सबसे कम अंक प्राप्त करने वाले प्रत्याशी ब को हटा दिया जाता है, यानी ब जो है बीस हज़ार वोट के साथ है तो उसको यहाँ से हटा देने के प्रावधान है। दूसरे को हस्ताक्षरित कर दिए जाते हैं, यानी मान लीजिए मतों का जो है आधार अ को एक हज़ार एक यानी एक हज़ार एक सौ संख्या और पाँच सौ तथा चार सौ मत मिले हैं, तब उसकी स्थिति इस प्रकार होगी। तो उसी अनुसार हम इसको क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं, जिसमें अ जो होता है नौ हज़ार प्लस एक हज़ार दस तो एक दस हज़ार सौ हो जाता है, यानी दस हज़ार एक सौ हो जाता है। अगर बात सौ की करें तो चार हज़ार पाँच चार हज़ार पाँच सौ होता है, तो प्लस करेंगे तो चार हज़ार पाँच सौ में आ जाएगा। अगर द की बात करें तो यहाँ पाँच हज़ार प्लस चार सौ है तो पाँच हज़ार चार सौ होगा। तो इसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है अ को जो है पूरी तरह से बहुमत मिल चुका है, यानी यहाँ पर जो है अ जो है यहाँ पर विजय घोषित हो चुका है। तो इससे जो है विजय घोषित करना बहुत ही आसान होता है। राष्ट्रपति का पद ग्रहण करने से पूर्व उसे भारत के मुख्य न्यायाधीश की उपस्थिति में शपथ लेनी भी होती है। तो इस प्रकार जो है राष्ट्रपति की घोषणा हो जाती है और राष्ट्रपति जो है देश के लिए चुन लिया जाता है।